प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं Percentage और Ratio के इस तरह का Question का जो बार बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसके लिए एक सेकंड काफी होगा अगर पूरे Concept को समझ गए तब, और अंत तक आप बने रहिएगा। बहुत सिंपल तरीका आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे Question कहता है कि दूध और पानी वाले 40 लीटर मिश्रण में पानी है 10%, कितना पानी और मिला दिया जाए कि इसमें पानी की मात्रा हो जाए 20%। यहां पे ध्यान देना है, एक आइटम मिलाता है, जैसे क्या कहा, कितना पानी और मिला दिया जाए, यानी कि दूध यहां पे क्या हो जाएगा भैया, तो कांस्टेंट हो जाएगा। अतः आपको दूध पर ही सोचना है, ये ध्यान रखिए। तो देखिए पहले मिश्रण में कितना दूध था, पानी तो था 10%, यानी कि दूध था 90, इतना तो समझ में आ रहा है। दूसरा जो मिश्रण तैयार होगा पानी मिलाने के बाद, उसमें पानी हो जाएगा 20%, यानी कि दूध कितना रह जाएगा भैया, 80%। इतना तो मिलाने के बाद मात्रा बढ़कर हो जाएगा मिश्रण का। इसमें से एक आप घटा लोगे, कितना आ गया, तो कहोगे 1/8 भाग पानी मिलाना होगा। किसका 1/8 भाग, मिश्रण का। मिश्रण कितना है, 40 लीटर, अतः लीटर में निकालना है तो 40 लीटर से आप गुना कर दीजिए, कितना लीटर पानी मिलाना होगा, तो आपका उत्तर होगा 5 लीटर। अगर नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेना, हम सारे Concept को समझाएंगे और Ratio वाले Question को भी हम कैसे चुटकी बजाते हल करें उसकी भी बात करेंगे। अतः पूरे Concept को समझने के लिए अंत तक आप जरूर वीडियो को देखेंगे। कहता है मदरा और पानी के 80 लीटर मिश्रण में 60% मदरा है, कितना पानी मिलाया जाए। देखो यहां पे क्या बोला, कितना पानी मिलाया जाए, यानी कि मदरा आपका क्या है भैया, स्थिर है। अतः प्रयोग किस पे करेंगे, मदरा पर करेंगे। देखिए शुरू में मदरा कितना था, 60%, क्लियर है। उसके बाद मदरा कितना चाहिए, 50%, इसमें से एक माइनस कर दो, यानी आ गया 1/5 भाग आपको मिलाना होगा पानी। कितना पानी मिलाना होगा, 1/5 भाग। कितना का भैया, तो मिश्रण है 80 लीटर, तो गुना 80 लीटर कर दो, लीटर में निकल जाएगा कि कितना पानी मिलाया जाएगा, तो आप कह दोगे 16 लीटर। कितना पानी मिलाना होगा, तो 16 लीटर। आ रही है बात समझ में? रुकिएगा, पूरे वीडियो को देखिएगा जरूर, है ना। आगे हम कुछ नया भी बताने वाले हैं, नए बात समझने के लिए। कहता है 300 केजी चीनी के घोल में 40% चीनी है, कितनी चीनी और मिला दिया जाए। क्या मिला रहा है, चीनी। क्या मिला रहा है, चीनी। यानी यहां पे किस पे प्रयोग करेंगे भैया, तो कहेंगे पानी पर। किस पर प्रयोग करेंगे, पानी पर। नहीं, जो आइटम नहीं मिलाया जा रहा है उस पर आपको प्रयोग करना है। तो देखो 40% चीनी है, यानी कि पानी कितना है, 60। जो मिश्रण बनेगा उसमें कितना चाहिए, 50। क्लियर है। इसमें से एक आप माइनस कर दो, कितना आ गया भैया, 1/5 आ गया। इतना भाग हमें चीनी मिलाना होगा, इतना भाग हमें चीनी मिलाना होगा। कितना का, तो टोटल मिश्रण था 300 केजी, यानी केजी में निकालना है तो टोटल मिश्रण से इसमें गुना कर दो, आपका आ जाएगा 60 केजी। कितना चीनी मिलाना होगा, 60 केजी। समझ में आ रही है बात? आगे देखिएगा अगला Question यहाँ पे, उसके बाद Ratio वाला Question की हम बात करेंगे। यहाँ पे कहता है तांबे और एल्युमिनियम के 2 केजी मिश्रण में 30% तांबा है, इस मिश्रण में कितना एल्युमिनियम मिलाया जाए, एल्युमिनियम मिलाने की बात किया है, यानी कहीं ना कहीं यहां हम प्रयोग करना है हमको किस पर भैया, तो कहेंगे तांबा पर, है ना। तांबा नहीं मिलाया जा रहा है, अतः तांबा पर प्रयोग करेंगे। तांबा देखो कितना है यहाँ पे, तो कहेंगे 30% है। जो मिश्रण बनेगा उसमें तांबा कितना चाहिए, तो कहिएगा 20%। इसमें से एक माइनस कर दोगे, सुन सुन कट गया, कितना आ गया एक बटा टू भाग, एक बटा टू भाग तांबा मिलाना होगा। कितना का एक बटा टू भाग, तो टोटल मात्रा का, टोटल मात्रा कितना है दो केजी, तो गुना दो केजी कर दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। यानी एक केजी हमें तांबा मिलाना होगा। एक केजी का मतलब एक हजार ग्राम, यानी कि सी ऑप्शन मेरा क्या होगा, सही होगा। चलिए अगर यही क्वेश्चन रेशियो के रूप में अगर आपसे पूछ दे तो कैसे बनाइएगा, तो बिल्कुल तरीका वही होगा जो पहले आप बना रहे थे। जैसे इस क्वेश्चन को देखिए, कहता है 200 लीटर दूध और पानी के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात है सत्रह अनुपात तीन। यदि कुछ दूध और मिला दिया जाए, क्या मिला रहा है भैया, दूध, यानी सोचना किस पे हमको है, इतना तो क्लियर हो गया कि पानी पे पहले के जैसा ही कि अनुपात सात अनुपात एक हो जाए तो मिलाए गए दूध की मात्रा क्या है। तो पहले देखिए पानी है कितना, तो कहेगा पानी तीन है, कितना में बीस में, यानी यहाँ पे पानी है तीन बटा बीस। बात आ रहा है समझ में या नहीं समझ में आ रहा है। यहाँ पे पानी एक है, कितना में आठ में, यानी यहाँ पे पानी है एक बटा आठ। बात आ रहा है समझ में। करते क्या थे आप, कुछ नहीं करते थे, ई बटा ए करते थे, कर दो ना, तो तीन बटा बीस है ना। अब बटा में ई करते थे यानी कि एक बटा आठ, तो बटा में क्यों करिएगा, एक बटा आठ को जो ही ऊपर ले जाइएगा तो उल्टा क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा। ठीक है, बस ऐसे आप कर दीजिएगा इसको। नहीं समझ में आया फिर से इसको समझ लीजिए, एक बार और समझ लीजिए। कितना पानी था तीन बटा बीस, चाहिए कितना भैया, तो कहेंगे एक बटा आठ, बटा में एक बटा आठ ना करके इसका उल्टा गुना कर दीजिए आप, आठ बटा एक। इसमें से क्या करते थे, एक घटा लेते थे, इतने भाग उसको दूध मिलाना होगा, बस आपका आंसर आ जाएगा। तो दो चौ आठ, पांच चौ बीस, यानी आ गया छह बटा पांच, छह बटा पांच माइनस वन, यानी कि एक बटा पांच, इतना भाग उसको दूध मिलाना होगा। हमको पूछा है लीटर में कितना लीटर दूध मिलाना होगा, तो टोटल मात्रा था 200 लीटर, अतः लीटर में निकालने के लिए 200 लीटर से इसमें गुना कर दीजिए, आपका आ जाएगा 40 लीटर। कितना दूध मिलाना होगा भैया, तो 40 लीटर। चलिए आगे देखते हैं, हल्का फुल्का दिक्कत होगा तो वो क्लियर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। कहता है 400 ग्राम इस धातु में जिंक और कॉपर का अनुपात है पांच अनुपात तीन, अनुपात को पांच अनुपात चार करने के लिए कितनी मात्रा में कॉपर मिलाना होगा। कॉपर मिलाने की बात किया है भैया, यानी हमें सोचना है जिंक पर। किस पर सोचना है, जिंक पर। चलो शुरू हो जाओ। इसमें जिंक देखो कितना है, तो कहेंगे पांच बटा आठ है। चाहिए कितना भैया, तो कहेंगे पांच बटा नौ, तो उल्टा नौ बटा पांच गुना कर दो और एक घटा दो, इतना हमें कॉपर मिलाना होगा, इतना भाग हमें कॉपर मिलाना होगा। पांच से पांच कट जाएगा, नौ बटा आठ घटा एक, यानी कि एक बटा आठ भाग एक बटा आठ भाग हमें कॉपर मिलाना होगा, एक बटा आठ भाग कॉपर मिलाना होगा। ग्राम में पूछा है, टोटल मिश्रण का मात्रा था 400 ग्राम, अतः 400 ग्राम से गुना कर दोगे ग्राम में निकल जाएगा कि कितना कॉपर ग्राम में मिलाना होगा। तो आठ पच्चीस चालीस यानी कि 50 ग्राम कॉपर हमें मिलाना होगा। ऑप्शन ए हमारा सही होगा। रुक जाइएगा, अभी जाइएगा नहीं, आगे और भी क्वेश्चन है अलग ढंग का। यहां पे गौर करिएगा इस क्वेश्चन को, कहता है 75 लीटर मिश्रण वाले दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक है, मिश्रण में कितना और पानी मिला दिया जाए। पानी मिलाने की बात किया है, यानी कि दूध पर हमें सोचना है। किस पर सोचना है भैया? दूध पर हमें सोचना है। तो यहां देखो दूध कितना है, तो कहेंगे दो बटा तीन है। नहीं, यहां पे दूध कितना है, दूध दो है और पूरा मात्रा तीन है तो दो बटा तीन है। हमें चाहिए जिसमें दूध कितना होना चाहिए, एक अनुपात दो, यानी कि एक बटा तीन चाहिए। एक बटा तीन का उल्टा तीन बटा एक, इसमें से एक माइनस कर दीजिए, इतने भाग आपको मिलाना होगा, यानी आ गया दो बटा एक माइनस एक, यानी कि एक, एक बटा एक भाग, इतना भाग। लेकिन हमसे तो पूछा गया है कि लीटर में कितना मिलाया जाए, टोटल मात्रा पचहत्तर लीटर था, यानी इतना गुना पचहत्तर लीटर, यानी कि कितना लीटर मिलाना होगा भैया, तो कह देंगे पचहत्तर लीटर। ये आपका प्रश्न का उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन एक बात और कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और वीडियो अगर बढ़िया लगता है तो लाइक शेयर किया करिए। तथा ये क्वेश्चन आपके लिए हम छोड़ रहे हैं जिसका उत्तर, जिसका उत्तर कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर देंगे। ठीक है, आपका आंसर का हमें इंतजार रहेगा। हमें दीजिए विदा, मिलते हैं अगले क्लास में। जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.